आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोट करें यहां पर जो OH- होता है, यह दोस्तों, इस H+, को लेकर इसको O- में बदल देता है ठीक दोस्तों, यहां पर O- और यह जो Na+, होता है, इसके साथ चला जाता है, पर H2O बाहर निकल जाता है इसे दोस्तों, sodium phenoxide कहते हैं, sodium phenoxide अब दोस्तों, क्या होता है, हमारा NaOH- में पड़ा रहता है दोस्तों, और जो क्लोरोफार्म होता है दोस्तों, तो NaOH- प्लस CH, दोस्तों, CL, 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 यह दोस्तों, H- इस H को लेता है, दोस्तों, यहां पर C9, CL, CL, CL बना देता है अब दोस्तों, एक CL यहां माइनस यहां से बाहर निकलता है, दोस्तों, इस कार्बन को CL, CL, इस प्रकार से उदासीन बना देता है दोस्तों यह हमारी कार्वीन बन जाती है जो कि दोस्तों इलेक्टरान इस नहीं होती है ठीक दोस्तों इसलिए इलेक्टरान इस नहीं कार्वीन दोस्तों इस सोडियम फिनाकसाइड आयन से क्रिया करती है ठीक दोस्तों किस प्रकार क्रिया करती है यह दोस्तों हमारा O- होता ह यह दोस्तों C, C, L, C, L, कार्बीन होती है यह O- दोस्तों वापस आता है यहाँ पर N- प्लस भी होता है यह दोस्तों बंद खुल कर इस पर क्रिया कर देता है हमारा बंदा यहाँ पर दोस्तों यह बंद ऐसे ही रहता है यह सेम रहता है यहाँ पर double बंदो, यहाँ पर दोस्तों C, C, L, C, L, इस carbon पर दोस्तों redion आ जाता है, ठीक है क्योंकि इसने electron लिये हैं, यहाँ पर कोई aways नहीं था, electron लेता है तो redion आ जाता है, अब दोस्तों यहाँ पर hydrogen है, ठीक है? अगले बदमें दोस्तों क्या होता है? यह दोस्तों, रूडिनाइन है, वो इस H को लेता है, क्योंकि इसकी इरोमेटिक गुण इसका दोस्तों चला गया है, इसलिए दुबारा इरोमेटिक गुण आ लेकिले, यह H प्लस जाता है, और इसको O- की फार्म में खोल देता है, ठीक है, तो दोस्तों, यहाँ पर फिर से यहाँ पर C-H, C-L, C-L बन जाता है, अब दोस्तों, पहले फिर से O- जो पड़ा होता है, वो आता है, इस पर क्लिए करता है, C-L को बाहर कर देता है, तो दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा उत्पाद बनता है, O- C-H, यहाँ पर C-L और O-H, अब दोस्तों, अगले पन में क् C डबल बंद O यच धनायन दोस्तों और दोस्तों इस कार्बन से एक एच लगा रहता है अभी O मैं दोस्तों इस H प्लक्स को लेकर इसको दाशीन कर देता है तो दोस्तों जो हमारा अंति मुत्पाद बंदता है वो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से O H C डबल बंद O H यह दोस्तों हमारा इस प्रकार से एक आर्थो उत्पाद बंदता है इनके बीच हाइडोजन बंद होता है C और O के बीच में इसलिए दोस्तों यह हमारा मुख्य होता है ठीक दोस्तों प्लस में दोस्तों एक इसी सेम इसी प्रकार दोस्तों यहां पर OH और यहां पर C-A जो कि एक पहरा उत्पाद होता है ठीक दोस्तों यह पहरा लेकिन दोस्तों मुख्य नहीं होता है ठीक है क्योंकि यहां पर कोई है डूनल मंद नहीं है दोस्तों यह जो बनता है दोस्तों ऊपर की सेम अभिक्रिया द्वारा बन जाता है उपर जैसी अविक्रिया द्वारा ठीक दोस्तों इसमें दोस्तों क्या होता है यह जो दोस्तों यहां पर इस कार्बन ने क्लिया करा है यहां से यह कार्बन इस पर क्लिया करता है और दोस्तों पैरा उत्पाद बना देता है इसी प्रकार से सेम ठीक है दोस्तों एक समान अव पाद मुख्य होता है यहाँ पर कोई hydrogen बंद नहीं है तो इसले दोस्तों आशा करते हूं आपको हमारा यह उत्तर समझाया होगा कि फिनाल का छारी विलन क्लोरो फारम से क्रिया करके दोस्तों कौन सा उस बात बनाता है ओके दोस्तों हमारी क्रिया विद भी समझाई होगी आपको ठीक है थैंक यू